Ashutosh, ये जो किस्सा आ रहा है, इस पे आपकी पहली टिप्पणी क्या है? आपने कहीं और की होगी, लेकिन यहाँ हमारे साथ बातचीत में आप इसे कैसे देख रहे हैं? आपको आश्चर्य हो रहा है arvind kejriwal के इस शाह खर्च को देख के?
नहीं, मैं बहुत हैरान हूँ और अंदर से काफी परेशानी भी है। हैरान इस बात को लेकर है क्योंकि ये आम आदमी पार्टी के नेता arvind kejriwal इस काम को कर रहे हैं। अगर ये काम भारतीय जनता पार्टी के कोई बड़े नेता करते, नरेंद्र मोदी कर रहे होते, राहुल गांधी कर रहे होते, अखिलेश यादव करते, या फिर मायावती करती, या फिर स्टालिन कर रहे होते, तो मुझे किसी तरीके की कोई हैरानी नहीं होती, क्योंकि ये वो नेता है जिन्होंने कभी इस बात का दावा नहीं किया कि वो मुख्यमंत्री बनने के बाद या कैबिनेट मिनिस्टर बनने के बाद वो बंगलों में नहीं रहेंगे, वो लाल बत्ती नहीं लेंगे, वो सुरक्षा के घेरे में नहीं चलेंगे।
हम्म।
तो जब आप इतने बड़े-बड़े दावे करते हो और इन दावों की वजह से ही आम आदमी पार्टी का ग्राफ बहुत तेजी के साथ बढ़ा राजनीति के अंदर, लोगों को लगा कि ये कुछ बिल्कुल नए किस्म के लोग हैं जो राजनीति की जो, जो, जो घाघ प्रवृत्ति है उससे अछूते हैं और इनकी ईमानदारी, इनकी मासूमियत पर लोग फिदा हुए।
हम्म।
और उस मासूमियत का यह नतीजा था कि आम आदमी पार्टी अचानक एक साल के अंदर वो दिल्ली में सरकार बनाने की स्थिति में पहुंच जाती है।
हम्म।
तो मुझे इस बात को लेकर बहुत ज्यादा हैरानी हुई और इसलिए ये तकलीफ दे भी है।
आप कह रहे हैं हैरानी भी हुई, तकलीफ दे भी है। आपको, आपको इस इल्जाम पे भरोसा हो रहा है? आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि ये बात इनके विरोधियों ने उड़ा दी होगी इनके बारे में?
देखिए, उस टीवी चैनल पर मैं भी था जिस टीवी चैनल ने खबर ब्रेक की है, उनके पास पुख्ता कागजात दिखाई पड़े हैं और जो कागजात उन्होंने दिखाए हैं उसको अभी तक आम आदमी पार्टी के किसी भी प्रवक्ता ने उसको रिफ्यूट नहीं किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस चैनल पर जब मैं मौजूद था उस वक्त आम आदमी पार्टी के भी एक प्रवक्ता मौजूद थे, वो आम आदमी पार्टी के प्रमुख नेताओं में से एक हैं। वो अगर ये कहते कि नहीं, जो डॉक्यूमेंट्स आप दिखा रहे हैं, जो कागजात आप दिखा रहे हैं, ये गलत है, ये फर्जी है और हम आपके खिलाफ मुकदमा करेंगे, तब तो मैं मानता।
हम्म।
तो उन्होंने जब ये कहा गया कि दरअसल लगभग 45 करोड़ रुपए इस बंगले को रेनोवेट करने में आपने खर्च किए हैं, जो आपकी जो पुरानी, पुराना दर्शन है, आपका जो पुराना कथ्य है, उससे मेल नहीं खाता है, तब आम आदमी पार्टी के नेता ने या प्रवक्ता ने ये नहीं कहा कि आपके डॉक्यूमेंट फर्जी है, उसको इस खबर को बिल्कुल निगेट करने की बिल्कुल कोई कोशिश नहीं की, उन्होंने कुछ दूसरे तरीके के तर्क दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए मेरे पास ये मानने का कोई कारण नहीं है कि ये डॉक्यूमेंट फर्जी है। मैं ये मान के चलता हूं कि ये डॉक्यूमेंट सही है और हम सब लोग टेलीविजन चैनल्स पे या अखबारों में लंबी पत्रकारिता कर चुके हैं और हम जानते हैं कि अमूमन ऐसा बहुत कम होता है जब कोई डॉक्यूमेंट ब्रेकिंग न्यूज या बड़ी स्टोरी ब्रेक करता है तो उसकी पहले पड़ताल कर ली जाती है कि डॉक्यूमेंट में कितना दम है, वाकई में सही है नहीं सही है, उसमें कहीं कोई लूप होल तो नहीं है, कहीं कोई ऐसी ऐसी चीज सुनी जिसके आधार पर उनके खिलाफ मुकदमा हो सकता है या खबर को पूरी तरीके से डिनाई किया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मेरा अपना मानना यह कि डॉक्यूमेंट सही है और इस डॉक्यूमेंट पर भरोसा करने के अलावा हमारे और आपके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। अगर आम आदमी पार्टी ने इस खबर को डिनाई कर दिया होता तो हम जरूर इस बारे में सोचते कि डॉक्यूमेंट सही भी है या नहीं।
हम्म, तो डॉक्यूमेंट सही है मान लीजिए, लेकिन जिस टेलीविजन चैनल पे ये चले हैं उसके प्रताप से आप भी परिचित हैं और जिन जिन एंकर्स ने इसको प्रेजेंट किया है उनको भी आप जानते हैं। ये सवाल नहीं उठता है कि ये डॉक्यूमेंट आए कहाँ से, ये मीडिया तक कैसे पहुंचे और क्या उस चैनल ने कभी हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के घर, दफ्तर और उनकी पोशाक के खर्चे का हिसाब दिया है? ये सिर्फ आम आदमी पार्टी में मेहरबानी क्यों?
देखिए आलोक जी, देखिए आलोक जी, ये ये हमारा काम नहीं है ना, हम हमें इस, इस काम की पड़ताल करनी चाहिए। असली चीज ये है कि वो एक न्यूज चैनल है, उस न्यूज चैनल ने एक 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 डॉक्यूमेंट, एक स्कूप उनको मिला है। उस स्कूप को अगर आम आदमी पार्टी झूठा साबित कर दे तब तो हम ये मानेंगे कोई फर्जी खबर है, लेकिन चूंकि वो उसको झूठा साबित करने की स्थिति में नहीं है, इसलिए हम मान के चलेंगे कि एक बड़ी खबर है और ये स्कूप है और इस इस स्कूप को, को जो है वो उनके लिए एक एक बड़ी उपलब्धि के तौर पर भी है। हम सब लोग जानते हैं और हम आप भी संपादक रहे, मैंने भी संपादकी संपादकत्व किया है, हम अच्छी तरीके से जानते हैं जो भी खबर होती है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी सोर्स के माध्यम से आती है। हम अपने सोर्स पर भरोसा करते हैं, सोर्स हम पे भरोसा करता है और तब वो डॉक्यूमेंट हमको देता है, क्योंकि उसको अपने एक्सपोज होने का खतरा रहता है। और वो उस डॉक्यूमेंट को आने के बाद कोई भी जो प्रोफेशनल जर्नलिस्ट है वो ऐसे ही नहीं हवा में चला देता उसको, या ऐसे ही नहीं अखबार के अंदर छाप देता है। उसकी पूरी पड़ताल की जाती है, उसको तमाम फिल्टर से उसको गुजारा जाता है और जब पूरा यकीन हो जाता है कि नहीं ये पूरी तरीके से अच्छी खबर है, पक्की खबर है, इसमें संदेह की कोई गुंजाइश नहीं, तब वो चलाए। तो मेरे लिए इसका कोई मतलब नहीं कि, कि आप किस चैनल किस चैनल पर वो खबर चली है या किस अखबार में वो खबर छपी है। मेरे लिए मतलब ये है कि जो, जो डॉक्यूमेंट्स दिखाए गए हैं वो असली हैं या असली नहीं है, और मेरी नजर में वो डॉक्यूमेंट असली है। और ऐसे में उस टीवी चैनल्स को कोई की एक तरीके से तारीफ करनी चाहिए कि वो इतनी बड़ी खबर लेकर सामने आया है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।